तो अपनी चल रही थी Biochemistry है ना, Biochemistry आज पाँच तारीख हो गई। देखो अभी तक हमने अमाइनो एसिड की स्ट्रक्चर देख चुके हैं ना, उसके बाद में अमाइनो एसिड की स्ट्रक्चर के बाद में आई थी अपनी टाइट्रेशन, प्रोटीन के ऊपर चार्ज कैलकुलेशन करना। फिर उसके बाद में टाइट्रेशन के बाद में हमने प्रोटीन की जो प्राइमरी सेकेंडरी टर्सरी स्ट्रक्चर होती है उसको भी देख लिया है ना। और सेकेंडरी स्ट्रक्चर में हमने हेलिक्स, बीटा सीट, टर्न इनको भी देखा। और सेकेंडरी स्ट्रक्चर में जो सबसे इंपॉर्टेंट टॉपिक आता है वो है आपका रामाचंद्रन प्लॉट, उसको भी देख चुके हैं हम। फिर उसके बाद में और कौन सा टॉपिक था, रामाचंद्रन प्लॉट तक अपना कंप्लीट हो चुका था, है ना। अब आज नया टॉपिक है बिल्कुल Enzyme Kinetics, बिल्कुल सेपरेट है इनसे, इस बाकी टॉपिक से कोई लेना देना नहीं है ना इसका। Enzyme Kinetics वैसे तो ये टॉपिक हार्ड है, लेकिन इतना भी हार्ड नहीं है कि अगर आप समझने की कोशिश करो तो नहीं समझ में आए, कोशिश करोगे तो आ जाएगा ना समझ में। और अपने एग्जाम में मोस्टली दो ही टाइप के क्वेश्चन इसमें से पूछे जाते हैं। एक तो आता है आपका माइकलिस मेंटेन इक्वेशन के ऊपर न्यूमेरिकल, दूसरा आता है इसमें आपका एंजाइम इनहिबिशन से। तो मोस्टली केस में ये दो क्वेश्चन बनते हैं, दोनों ही चार चार नंबर के बनते हैं। और शायद ही कोई ईयर होगी जिसमें Enzyme Kinetics से क्वेश्चन नहीं आया हो, मतलब हर ईयर में Enzyme Kinetics से क्वेश्चन आता है। अब वो बात अलग है कि कोई कई बार हार्ड आ जाए, नहीं तो मोस्टली केस में इन दो टॉपिक से है ना क्वेश्चन आ जाता है। एक तो माइकलिस मेंटेन इक्वेशन के ऊपर तो न्यूमेरिकल आएगा, और एंजाइम इनहिबिशन पे एक कर्व आता है वहाँ से आ जाता है। तो ये Enzyme Kinetics पढ़ने से पहले थोड़ा सा मैं ग्राफ बनाना सीखना पड़ेगा ना, ग्राफ वगैरह का फॉर्मेशन कैसे करते हैं या ग्राफ को रीड कैसे किया जाता है। अगर आप ग्राफ को रीड नहीं कर पाओगे तो फिर क्वेश्चन नहीं हो पाएगा। और ग्राफ केवल यही नहीं, ग्राफ आपको बताया जैसे इकोलॉजी है, इकोलॉजी में भी है ना कितने सारे ग्राफ आते हैं, तो ग्राफ को रीड करना बहुत ज़रूरी है। आपको ये हमेशा पता रहना चाहिए कि जो हम ग्राफ बना रहे हैं उसमें एक्स एक्सिस पे क्या दे रखा है और वाई एक्सिस पे क्या दे रखा है। एक्स और वाई एक्सिस के बीच में मेनली दो टाइप के रिलेशन होते हैं, या तो दोनों प्रोपोर्शनल होते हैं या दोनों इनवर्सली प्रोपोर्शनल होते हैं। एक तो डायरेक्टली जिसको हम समानुपाती बोलते हैं, और जो इनवर्सली होता है उसको व्युत्क्रमानुपाती बोलते हैं। तो दो तरीके का रिलेशन हो सकता है एक्स और वाई एक्सिस के मिड में। जैसे सपोज करो मैंने आपसे बोल दिया कि जो एक्स है वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है किसके, वाई के। हम क्या देख रहे हैं, पहले Graph Formation देख रहे हैं।
अगर x डायरेक्टली प्रोपोर्शनल हो किसके, y के, तो जैसे एक ग्राफ बना लेते हैं हम, ये इधर तो रहेगा अपना कौन सा एक्सिस, एक्स एक्सिस, और ये रहेगा वाई एक्सिस। अब डायरेक्टली प्रोपोर्शनल का मतलब ये होता है कि अगर x की वैल्यू बढ़ेगी तो उसी के साथ साथ y की वैल्यू बढ़ेगी। तो जो ऐसा ग्राफ होता है ये बनता है आपका इस तरीके से। तो यहाँ पे हम लिख सकते हैं कि जो x है वो समानुपाती है किसके, y के। ये हो गया ना डायरेक्टली प्रोपोर्शनल का। अब इसमें भी जैसे मैं आपके सामने बढ़ा दूं, जैसे x जो है ये समानुपाती है y स्क्वायर के, ये भी देखो आप डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है या नहीं है। अब ये भी प्रोपोर्शनल तो है, डायरेक्टली प्रोपोर्शनल नहीं बोल सकते। डायरेक्टली का मतलब होता है कि एक तरह से जितनी वैल्यू x की बढ़ेगी उसी रेशियो में वैल्यू y की बढ़ेगी, लेकिन यहाँ पे ऐसा नहीं है। यहाँ पे जो है y के ऊपर क्या लगा हुआ है, स्क्वायर लगा हुआ है, तो इसका मतलब दोनों अब सेम रेशियो में नहीं बढ़ेंगे। तो अब इसका ग्राफ का रचना कैसा बनेगा, समानुपाती तो ये भी है और समानुपाती ये भी है, तो फिर कुछ ना कुछ तो मॉडिफिकेशन होगा। इधर तो अपना वही एक्स रहेगा, इधर वाई रहेगा। तो इस केस में आपको क्या करना है, जिस तरफ पावर आपको कम दिखे उस तरफ ग्राफ को थोड़ा सा झुका देना है, टिल्ट कर देना है। तो पावर किसकी कम है, एक्स की पावर कम है, तो इस ग्राफ को थोड़ा सा क्या करोगे आप, एक्स एक्स की तरफ क्या कर दोगे, झुका दोगे। अभी तो ये स्ट्रेट लाइन बन रहा था, अब ये थोड़ा सा टिल्ट हो गया एक्स की तरफ, तो एक्स समानुपाती हो जाएगा क्या, वाई स्क्वायर के। समझ में आया? जिसकी पावर कम होगी उसकी तरफ आपको थोड़ा सा झुका देना है, और ये पावर का डिफरेंस जितना ज़्यादा होगा झुकाव उतना ही बढ़ जाएगा। जैसे सपोज करो मैं आपसे बोल देता कि जो x है, x क्यूब जो है वो समानुपाती है किसके, y के, यहाँ y समानुपाती हो जाएगा किसके, x क्यूब के। तो अब इस केस में आप कैसे बनाओगे, समानुपाती तो ये भी है। पहले तो ये बताओ ग्राफ किधर टिल्ट होगा, किधर झुकेगा, y की तरफ झुकेगा क्योंकि y की पावर कम है, लेकिन इसके कंपैरिजन में कम झुकेगा या ज़्यादा, क्योंकि यहाँ पर पावर का डिफरेंस टू का है, यहाँ पर थ्री का है। तो अब यहाँ पर जो ग्राफ बनेगा वो इस तरीके से बन जाएगा, मतलब x जो है वो समानुपाती होगा किसके, वो x cube समानुपाती है किसके, y के। समझ में आ गई बात? तो समानुपाती में भी पावर का भी क्या हो सकता है, डिफरेंस हो सकता है। तो जितना ज़्यादा डिफरेंस होगा ग्राफ कम पावर वाले की तरफ क्या हो जाएगा, झुक जाएगा, टिल्ट हो जाएगा। अब देखो ये जो है, <clears throat> जैसे मैं इसमें बोल दूं कि ये जो है दो ग्राफ हैं, ये भी x समानुपाती y है और ये भी x समानुपाती y है, फिर दोनों में डिफरेंस क्या है, क्या डिफरेंस होगा दोनों में बताओ। दोनों ही, जैसे ये तो मान लो ए कर्व हो गया और ये बी वाला हो गया, क्या डिफरेंस है दोनों में? दोनों समानुपाती गई हैं, आप दिख रहे हैं ना दोनों, फिर डिफरेंस क्या है दोनों में? तो इसमें जो है स्लोप का डिफरेंस है, जो ए वाला है इसकी स्लोप ज़्यादा है और बी वाले की स्लोप कम है। तो यहाँ पर हम लिख सकते हैं स्लोप ऑफ कर्व ए ज़्यादा होगी किससे, बी से। ये स्लोप के लिए ये एंगल देखा जाता है। देखो यहाँ पर तो एंगल बन रहा है ये वाला और इसके लिए बन रहा है ये वाला, तो किसके लिए एंगल बड़ा है, किसके लिए बड़ा होगा बताओ? ए के लिए बड़ा होगा एंगल। अभी मैं आपसे बोल देता कि ये कोई ग्राफ है, ये ए है और ये बी है, अब बताओ किसकी स्लोप ज़्यादा होगी, बी की या ए की? मगर किसकी ज़्यादा होगी, ए या बी? किसकी ज़्यादा दिख रही है इसमें? तो आपको दिख रही थी सीधे सीधे है ना, जो ऊपर की साइड में होता है उसकी स्लोप ज़्यादा होती है, उसके लिए एंगल ज़्यादा बनेगा। यहाँ पर किसकी स्लोप ज़्यादा होगी? कृष्ण कोई तो दिख रहा होगा दोनों में से ऊपर नीचे, कौन दिख रहा है? बी की स्लोप ज़्यादा दिख रही है। कृष्ण आपको क्या दिख रहा है? <laughs> तो देखो ऐसा होता है, अगर आप इनका एंगल बना के देखोगे ना, जैसे इसका एंगल तो यहाँ पे बनेगा है ना, ऐसे है ना, तो ये वाला बनेगा, इसका एंगल ये वाला बनेगा। अगर आप ध्यान से देखोगे तो दोनों एंगल बराबर हैं और कहीं भी तो पैरेलल लाइन होंगी, ये पैरेलल नहीं दिख रही आपको दोनों? पैरेलल लाइन के लिए जो स्लोप होती है वो बराबर होती है। समझ में आ गई बात? तो इनके लिए जो स्लोप है वो बराबर होगी, स्लोप ऑफ ए बराबर होगी किसके, कैसे पता किया आपने? कहीं भी दो पैरेलल लाइन दिखाएंगे तो उनके लिए स्लोप क्या होगी, बराबर दिखेगी, क्योंकि स्लोप जो एंगल से देखी जाती है और पैरेलल लाइन के लिए एंगल बराबर बनेगा। तो समझ में आ गया दोनों एंगल कैसे हैं, इक्वल हैं, तो दोनों की स्लोप क्या होगी, बराबर होगी। तो <clears throat> एक बचपन में कहावत आती थी, मतलब जैसे जो हमारा घर जो है ना जस्ट कृषि विज्ञान केंद्र के जस्ट सामने है, मतलब ऐसे, तो उस पर कृषि से रिलेटेड कुछ क्यूट्स वगैरह से लिखे रहते हैं ना, तो उस पर लिखा रहता था ढलान पर आड़े बुवाई करें। तो उस टाइम पे ऐसे हिंदी पढ़ना आता था, लेकिन उनके ऐसे मीन समझ में नहीं आते थे बचपन में ना। हिंदी तो पढ़ना सीख जाते हैं दूसरी तीसरी क्लास में ही, लेकिन शब्दों के मीन समझ में नहीं आते हैं। जैसे कि कहानी पढ़ते थे हम, तो उसके नीचे एक मॉरल आया, घमंडी का सर हमेशा नीचे होता है। अब मैंने अंकल से पूछा कि ये घमंडी कैसी दिखती है <laughs> मतलब ऐसे कोई जानवर समझा मैंने उसको, मतलब पढ़ना तो सीख गए, ऐसे हिंदी पढ़ना सीख गए, लेकिन उस शब्दों के मीन समझ में नहीं आते थे ना। तो <clears throat> जैसे कोई आपको दो पहाड़ी वगैरह दे रखी हैं और उनकी ढलान निकालनी हो कि किसकी ढलान ज़्यादा होगी, तो आप कैसे पता करोगे? दो पहाड़ी हैं कोई भी, एक की ऊंचाई कम हो सकती है, एक की ज़्यादा भी हो सकती है, मतलब तो अलग बात है ना, लेकिन ढलान का कैसे पता करोगे किसकी ढलान ज़्यादा है? जैसे एक तो ये पहाड़ी है ना, एक ये पहाड़ी है ए और बी, अब कैसे पता करोगे किसकी ढलान ज़्यादा है? ढलान पर आड़े बुआई करने का मतलब समझते हो ना आप अब? मतलब जैसे ऊपर से ऐसे पहाड़ी नीचे आ रही है और उस पर आपका खेत है, तो ऐसे सीधे सीधे क्यारी नहीं बनानी है, ऐसे करके क्यारी बनानी है उस पर, ताकि उनमें क्यारी में पानी रुक जाए ना उनसे। समझ में आ गई बात? इस पर आप क्यारी ऐसे बनाओगे सीधी सीधी, या फिर ऐसे बनाओगे क्रॉस में? मतलब क्यारी जो है क्रॉस में बनानी है ना, इसका मतलब ये था लाइन का, ढलान पर आड़े बुवाई करें। तो <clears throat> अब बताओ किसकी ढलान ज़्यादा है, ए की या बी की? तो आपको क्या करना है, वापस से वही एंगल देखना है, किसका एंगल ज़्यादा होगा, ए का या बी का? ए का ज़्यादा होगा, सीधा सीधा नहीं दिख रहा है, ये बिल्कुल खड़ा हुआ है, ये तो झुका हुआ है इतना। जो झुका हुआ होगा उसकी ढलान कम होगी, जो ज़्यादा बिल्कुल खड़ा होगा उसकी ढलान ज़्यादा होगी। तो देखो ये एंगल आपको नहीं दिख रहा ज़्यादा, ये ज़्यादा झुका हुआ है तो इसकी ढलान कम होगी। बाकी दूसरा तरीका ये है कृष्णा कि जैसे अब काजल, अब कृष्णा को तो पता लग गया ना कि कौन सी ढलान ज़्यादा है, मान लो काजल को नहीं पता है, तो हम क्या करेंगे, काजल को यहाँ से पकड़ के यहाँ से धक्का दे के छोड़ देंगे, एक बार तो इस पहाड़ी से, एक बार इस पहाड़ी से। तो ये चेक करेंगे किस पहाड़ी से पहले नीचे आती है, तो जिस पहाड़ी से पहले नीचे आएगी मतलब उसकी ढलान ज़्यादा होगी। तो ये दूसरा एक्सपेरिमेंट अगर आपको समझ में नहीं आता है तो अब बताओ पहले वाले एक्सपेरिमेंट से समझोगे या दूसरे वाले से? पहला ही बेटर है ना, मतलब देख के पता कर लो कि कौन ज़्यादा खड़ा है, तो कौन ज़्यादा खड़ा है? ए। इसका मतलब ए की जो ढलान है वो ज़्यादा होगी। समझ में आ गया? आप निकाल लोगे ये इस ढलान को ही हम इसमें मैथमेटिकल फिजिकल टर्म में क्या बोल देते हैं? स्लोप बोल देते हैं। स्लोप का मतलब हिंदी में से क्या होता है? ढलान नहीं होता है वैसे भी, है ना। तो आप पता कर लोगे। तो ये जो आपका ग्राफ है ये होता है डायरेक्टली प्रोपोर्शनल का या प्रोपोर्शनल का, है ना। या तो स्ट्रेट लाइन बनेगा या पावर का डिफरेंस ज़्यादा होगा तो ग्राफ क्या हो जाएगा? टिल्ट हो जाएगा एक साइड में। दूसरा आपका होता है इनवर्सली प्रोपोर्शनल का, जैसे कि x जो है इनवर्सली प्रोपोर्शनल है किसके? वाई के। इसका मतलब ये हो गया कि इसको व्युत्क्रमानुपाती बोलते हैं ना। दीप का बारिश वारिश हो रही है, इतना डेडिकेशन कहाँ से आता है आपके अंदर पढ़ाई करने के लिए? हम्म। <laughs> घर से निकले तब बारिश नहीं आ रही थी। चलो, है ना। तो ये इनवर्सली प्रोपोर्शनल का है और ये किसका होता है? प्रोपोर्शनल का। प्रोपोर्शनल में भी ऐसे है ना, डिफरेंट डिफरेंट कंडीशंस हो सकती हैं। अब देखो इनवर्सली प्रोपोर्शनल का। इनवर्सली प्रोपोर्शनल में क्या होता है, जब एक बढ़ेगा तो दूसरा घटेगा, मतलब जब एक मैक्सिमम होगा तो दूसरा उस टाइम पे मिनिमम होगा। तो सपोज करो जैसे ये जो ग्राफ है ये हम बनाते हैं जैसे एंजाइम ओ क्या बोलते हैं सबस्ट्रेट और प्रोडक्ट के लिए। जैसे t बराबर जीरो पर हमने कोई सबस्ट्रेट लिया तो उस टाइम पे प्रोडक्ट तो बन, बना नहीं होगा, तो उस टाइम पे सबस्ट्रेट तो इनफाइनाइट होगा लेकिन प्रोडक्ट जीरो होगा। तो मान लो ये सबस्ट्रेट है ना, इनफाइनाइट है। अब धीरे धीरे क्या होगा, टाइम के साथ में जो सबस्ट्रेट है वो क्या होता जाएगा, कम होता जाएगा। तो ये जो ग्राफ होता है ये होता है x समानुपाती वन अपॉन वाई का। और अगर हम प्रोडक्ट का बनाते टाइम के साथ में तो फिर प्रोडक्ट टाइम के साथ में बढ़ता है, तो फिर उसका ग्राफ ऐसे बन जाता है। मतलब इसी में हम बना सकते थे उसको, ये किसका बनता है, x समानुपाती वाई होता तो ऐसा बन सकता था। समझ में आई बात? <clears throat> ये तो ऐसे लिख लेते हैं, ये तो किसके लिए है, प्रोडक्ट के लिए, और ये सबस्ट्रेट के लिए टाइम के साथ में ना इस तरीके से बनता है। तो ये जो इस कलर में लिखा है ना, ये इस कलर वाले का ग्राफ है ना, तो एक सबस्ट्रेट के लिए होता है और एक प्रोडक्ट के लिए होता है। प्रगति आप लेट कैसे हो गए? बारिश हो रही थी? बारिश तो हमारे यहाँ भी हो रही थी वैसे, नहीं हो रही? कृष्णा तो मना कर रही थी कि हो ही नहीं रही थी बारिश उधर।
चलो तो ये इनवर्सली प्रोपोर्शनल का समझ में आया। अच्छा, अब एक तीसरे टाइप का ग्राफ और होता है, उसको और समझ लेते हैं ना, जो अपने काम आने वाला है। जैसे ये आपने पढ़ा होगा बचपन में, y बराबर एम एक्स प्लस सी, ऐसा कुछ पढ़ा था क्या? नहीं पढ़ा था? लैग म्यूर कर्व बनाते थे ऐसे, केमिस्ट्री में पढ़ा होगा खूब, है ना, केमिस्ट्री में आया था ये तो। एक रासायनिक साम, साम्य नाम से चैप्टर आया था ना, केमिकल इक्विलिब्रियम आया था, तो उसमें आया था, खूब आया था। तो देखो ये y बराबर जो एम एक्स सी है, ये क्या बता के जाता है, ये तो वाई एक्सिस हो गया अपना, है ना, और ये एक्स एक्सिस हो गया। इसमें जो एम होता है ये होता है स्लोप। स्लोप जो है वो प्लस भी हो सकती है और माइनस भी हो सकती है, तो ये प्लस माइनस कुछ भी हो सकती है। और ये है सी, सी मतलब जो अपना वाई एक्सिस होता है उस पर कोई इंटरसेक्ट होता है। अभी देख लेंगे ना क्या होता है ये इंटरसेक्ट ऑन वाई, इसको हम बोलते हैं अंतःखंड बोलते हैं ना। कौन से एक्सिस पे होगा ये? वाई एक्सिस पे होगा। देखो नॉर्मली जो हम ग्राफ बनाते हैं वो अपने इस ओरिजिन पॉइंट से स्टार्ट होते हैं। ये इसको हम क्या बोलते हैं? ओरिजिन पॉइंट बोलते हैं। नॉर्मली ग्राफ है ना, ज़्यादातर यहाँ से स्टार्ट होंगे। लेकिन इसमें जो ग्राफ है ये इस पॉइंट से स्टार्ट नहीं होगा, मतलब वाई एक्सिस पर कुछ आपको वैल्यू दे रखी होगी, उस पॉइंट से स्टार्ट होगा, तो उसी को हम क्या बोलते हैं? सी बोलते हैं। अब इसके चार इक्वेशन पॉसिबल हो सकते हैं ना, चारों को थोड़ा सा देख लेते हैं ना कौन कौन से हो सकते हैं। जैसे पहला इक्वेशन होता है आपका y बराबर एम एक्स प्लस सी हो गया है ना, तो इसमें जो m है वो पॉजिटिव है या नेगेटिव है? M पॉजिटिव है, कुछ नहीं लगाए तो, और c, c भी पॉजिटिव है। अब देखो इसका हमें अगर ग्राफ बनाना हो तो आपको क्या करना पड़ेगा, ये तो वाई एक्सिस हो ही गया है ना, और ये एक्स एक्सिस हो गया। अब पहले इस c को देखो कि जो c है वो प्लस है या माइनस है। प्लस है तो प्लस के लिए ऊपर चलते हैं नीचे चलते हैं? ऊपर चलते हैं। तो c की एक्चुअल में कुछ न्यूमेरिकल वैल्यू दे रखी होती है। मान लो यहाँ पे c की जगह पर दिया है प्लस टू, इसका मतलब हमें कितना ऊपर चलना है? दो ऊपर चलना है। इसका मतलब अपना जो ग्राफ है वो यहाँ से बनेगा। अब या तो यहाँ से बनेगा ग्राफ, अगर माइनस में होता तो इधर नीचे चलते, फिर तो नीचे से बन जाता। अब मान लो ये तो मैंने बताया आपको कि ओरिजिन पॉइंट वाला ग्राफ है। अब देखो ये अपना फर्स्ट क्वाड्रेंट होता है और ये ये थर्ड और ये फोर्थ क्वाड्रेंट होता है अपना, है ना, ये हमने पढ़ा था खूब बचपन में। अब यहां से अगर मैं ग्राफ बनाऊं तो इसकी दो कंडीशन है, या तो मैं इसको ऐसे इस साइड में बना सकता हूँ या मैं इसको इस साइड में बना सकता हूँ। दो दो साइड में ग्राफ बन सकता है ना ये। अब देखो इसका जो लास्ट पॉइंट है, जो एंड हुआ है लाइन का, वो कौन से वाले क्वाड्रेंट में आया है, फर्स्ट में या सेकंड में? फर्स्ट क्वाड्रेंट है ना ये वाला। तो अगर फर्स्ट में आए लास्ट वाला पॉइंट, तब तो वो स्लोप मानी जाती है पॉजिटिव, तब तो एम क्या होगा, पॉजिटिव। और अगर सेकंड वाले में आता है तो स्लोप कैसी होगी, नेगेटिव। समझ में आया स्लोप का फंडा? आप चाहो तो इसको ऐसे यहाँ पे आप पीछे बढ़ा सकते हो ना इस तरफ। तो अब स्लोप पहचान लोगे, पॉजिटिव होगी या नेगेटिव होगी, कैसे पहचानोगे? जो लास्ट वाला पॉइंट निकल के आया है उसका, वो फर्स्ट वाले क्वाड्रेंट में आया है या फिर सेकंड वाले क्वाड्रेंट में आया है, ठीक है। अब देखो इसका हमें ग्राफ बनाना है, तो सी की वैल्यू हमें पता लग गई, ऊपर हो गया ना ओरिजिन पॉइंट से। अब स्लोप पॉजिटिव है या नेगेटिव? पॉजिटिव है, तो इसको फर्स्ट वाले में निकालें सेकंड वाले में? फर्स्ट वाले में निकालना पड़ेगा इसको ना। तो इसको आप यहाँ से ऐसे बना दो, बन गया ग्राफ। चाहो तो आपकी मर्जी है, इसको पीछे बढ़ा दो ऐसे। ये आपका ग्राफ बन गया किसका, y बराबर एम एक्स प्लस सी का, ठीक है। सेकंड जो है आपका हो सकता है y बराबर एम एक्स माइनस सी, इसका कैसे बनाओगे graph, M x minus C. तो c देखो इसमें प्लस है या माइनस है, c है इसमें माइनस, तो माइनस के लिए ऊपर चलोगे या नीचे? ये नीचे चले, ठीक है। स्लोप पॉजिटिव या नेगेटिव, तो फर्स्ट में निकालें या सेकंड में? अगर पॉजिटिव है तो फर्स्ट में आपको निकालना पड़ेगा, ठीक है। तो यहाँ पे इसको बना दो बस ऐसे। ये किसका बन गया, y बराबर एम एक्स माइनस सी का। अगर एक ग्राफ अब आपको बनाने के लिए दिया जाए y बराबर minus m x plus c, इसको आपको खुद बनाना है, तो एक बार मेरे को बना के दिखाओ कैसा बनेगा इसका ग्राफ। देखो चेक करो सबका कैसा कैसा बना था, पता ऊपर चला या नीचे, प्लस है तो प्लस के लिए ऊपर चलेंगे, ठीक है ना। स्लोप पॉजिटिव या नेगेटिव? नेगेटिव, तो ये नेगेटिव के लिए इस तरफ बनाना पड़ेगा। आप चाहो तो इसको पीछे की साइड में यहाँ तक बढ़ा दो, तो ये बन गया किसका, y बराबर माइनस एम एक्स, यही बनाया था सबने, ठीक है। तो अब एक और बच रहा है अपना फोर्थ वाला, y बराबर minus m x minus c वाला, इसको बनाओगे या मैं ही बना दूं? तो ये बताओ माइनस सी के लिए ऊपर चलेंगे या नीचे? नीचे, तो चलो ये नीचे चल गया ना ओरिजिन पॉइंट से, ठीक है। माइनस है स्लोप या प्लस? माइनस के लिए इसमें निकालना है, ये बन गया y बराबर minus m x minus c का। तो ये तो हो गया आपके ग्राफ बनाना, समझ में आ गई बात। तो या तो ग्राफ प्रोपोर्शनल का हो सकता है, या फिर इन्वर्सली प्रोपोर्शनल का हो सकता है, या फिर किसका हो सकता है, ये जिसमें ग्राफ ओरिजिन पॉइंट से स्टार्ट नहीं हो वो वाला हो सकता है। तो <clears throat> अब इन तीनों उसको ग्राफ उसको ग्राफ को बना लिया जाए ना, एक एक करके बना लेते हैं। ये अपनी फर्स्ट वाली स्लाइड हो गई, यहाँ से बनाना स्टार्ट करो। अब पहचान लोगे स्लोप किसकी ज़्यादा होगी कम होगी, तो कौन सा तरीका बेटर रहेगा, फर्स्ट वाला या सेकंड वाला? सेकंड वाले में तो हम एक्सपेरिमेंट करके देखते हैं प्रैक्टिकली, फर्स्ट वाला देख के पता करते हैं। तो कौन सा तरीका बेटर कृष्णा? फर्स्ट वाला बेटर है। और फर्स्ट वाला जिसको समझ में नहीं आएगा उसी के ऊपर ट्राई किया जाएगा सेकंड वाला तरीका। सेकंड वाला तरीका पता है प्रगति क्या होता है? नहीं पता ना? अब लेट आने का यही वो है काटा। अब आपको ज़िंदगी भर अफसोस रहेगा कि क्या तरीका था वो दूसरा वाला। <laughs> चलो ये बनाओ फिर आप, है ना। तो कृष्ण आप लोग उसमें कैट लिस्ट में से भी करते हो क्या क्वेश्चन? उसमें कुछ अलग मिलेंगे दो चार? कोई डाउट्स वगैरह नहीं आते क्या आपको? आते हैं क्या डाउट्स वगैरह? डाउट सॉल्व करने के लिए एक ऐप है डाउट नट नाम से, देव का डाउट नट नाम से नाम से एक ऐप है जिस पर डाउट सॉल्व किए जाते हैं। लेकिन ये वाले नहीं होंगे, उस पर नीट वाले होते हैं, नीट नीट इलेवन ट्वेल्थ। आप लोगों में से भी किसी के गले वगैरह में दिक्कत चल रही है क्या? कोई वायरल वगैरह है? मेरे तो ऐसा लग रहा है कि गला ऐसा है, मतलब जुकाम भी नहीं है, कुछ नहीं है ऐसा है ना, केवल गले में यहाँ पे ऐसे दिक्कत सी हो रही है। बना लिया आपने? फिर पता है कि क्या है ये? <laughs> फिजा का मतलब क्या होता है वैसे? नेचर। इसमें एक लाइन लिख लो फिर आप, जिसकी पावर कम होगी ग्राफ उधर टिल्ट हो जाएगा। जिसकी पावर कम, जैसे यहाँ पर वाई की पावर कम है ना, तो ग्राफ वाई की तरफ झुक गया है ना। यहाँ पर आप देखोगे तो एक्स की पावर कम है तो ग्राफ एक्स की तरफ झुक गया है, तो जिसकी पावर कम होगी ग्राफ उस तरफ झुक जाएगा। हाँ चेंज करें स्लाइड, ये बना लो। ये आ, किसका है? इनवर्सली प्रोपोर्शनल का। ये जैसे कि सबस्ट्रेट का अगर आप टाइम के साथ में देखोगे ना तो टाइम बढ़ता है, लेकिन सबस्ट्रेट की कंसंट्रेशन डिक्रीज होती है। तो इसमें एक बढ़ेगा तो दूसरा घटेगा। कर दें चेंज, इसको बना लिया, इसको बनाओ अब।
तो ये वाले ग्राफ बना लिया आपने, ठीक है। तो इसमें बताया गया आपको कि ये जो एम है इसका मतलब तो होता है स्लोप, ये पॉजिटिव भी हो सकती है और नेगेटिव भी हो सकती है। और ये जो सी है ये बाई एक्सिस पर इंटरसेक्ट होता है, जैसे ये ओरिजिन पॉइंट से लेके कुछ न्यूमेरिकल वैल्यू दे रखी होगी आपको। फिर उसके बाद में आपको स्लोप पॉजिटिव बनानी है नेगेटिव, वो यहाँ से पता लगेगा। अगर लास्ट पॉइंट उसका फर्स्ट वाले क्वाड्रेंट में आता है तब तो स्लोप पॉजिटिव, और सेकंड वाले में आता है तो स्लोप नेगेटिव हो गया ना। इतना समझ में आया। अब चलते हैं, ये तो Graph Formation था, अब अपनी Enzyme Kinetics जो है वो स्टार्ट होगी।